Welcome back guys, आज हम class 12th biology के CHAPTER 6 का पार्ट 28 पढ़ेंगे। अब हमें dna fingerprinting के बारे में पढ़ना है। तो dna fingerprinting क्या है? dna fingerprinting एक ऐसी टेक्निक है जिसकी मदद से दो पर्सन के डीएनए को आपस में कंपेयर किया जाता है। ठीक है, अब देखो dna fingerprinting का यूज कई जगह होता है, जैसे कि फॉरेंसिक साइंस में। अब हम यहाँ पे एक सिचुएशन देखेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि जो dna fingerprinting है वो हमारे लिए कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सिचुएशन क्या है, मान लो यहाँ पे एक मर्डर हो गया। ठीक है, तो मर्डर हो गया तो यहाँ पे क्या है, एक बॉडी पड़ी हुई है। ठीक है, इस बॉडी के आसपास क्या है, ब्लड है। अब फॉरेंसिक वाला है, फॉरेंसिक वालों ने क्या किया, यहाँ से ब्लड सैंपल लिया, ब्लड सैंपल को लैब में टेस्ट किया। तो जब वो लैब में टेस्ट कर रहे थे तो उन्होंने क्या देखा, उन्होंने ये देखा कि इस ब्लड में दो डिफरेंट टाइप के डीएनए मिल रहे हैं। दो डिफरेंट टाइप के क्या मिल रहे हैं, डीएनए मिल रहे हैं। ठीक है, तो एक टाइप का जो डीएनए है वो तो कंफर्म है किसका है, इस डेड बॉडी का। और जो दूसरा डीएनए मिला वो हो सकता है किसका होगा, जिसने इसका मर्डर किया होगा। ठीक है, मतलब कि आरोपी का हो सकता है वो डीएनए। ठीक है, अब पुलिस के पास दो सस्पेक्ट हैं, एक ये, एक ये। पुलिस को लगता है कि इन दोनों में से किसी एक ने ही इसका खून किया है। ठीक है, तो उसको कंफर्म करने के लिए यहां पे पुलिस क्या करेगी, इसका डीएनए लेगी, फिर इसका भी डीएनए लेगी। ठीक है, फिर एक एक करके इन डीएनए को इस डीएनए से कंपेयर करेगी। तो मान लो पुलिस ने इसके डीएनए को इसके डीएनए से कंपेयर किया, कंपेयर किस टेक्निक से करेंगे, dna fingerprinting से। ठीक है ना, तो जब इसका डीएनए इस डीएनए से कंपेयर किया गया तो वो सेम मिला। क्या मिला, सेम। तो इससे पुलिस को कंफर्म हो गया कि इसी ने इसका मर्डर किया है, है ना। तो देखो इससे पता चला ना कि dna fingerprinting काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फॉरेंसिक साइंस में। इसके अलावा कई और जगह भी dna fingerprinting काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाती है, वो हम आगे देखेंगे। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। As stated in the preceding section, preceding का मतलब होता है पिछले, तो पिछले सेक्शन में हमने पढ़ चुका है कि 99.9% of base sequence among humans is the same. तो ये हमें पता है कि जितने भी ह्यूमंस हैं उनमें जो डीएनए है उन डीएनए में 99.9% जो बेस सीक्वेंस है वो क्या है, सेम है। मतलब इसको और दूसरी तरीके से बोलें तो हम क्या बोलेंगे, जितने भी ह्यूमंस हैं उनमें 99.9% डीएनए क्या है, सेम है। ठीक है ना, तो कितना परसेंट डीएनए सेम है, 99.9% जो डीएनए है वो हर किसी में सेम मिलता है। तो डिफरेंट कितना हुआ, 0.1% डीएनए डिफरेंट होता है।
ठीक है, जैसे मैं, ये मैं हूँ, ठीक है, मैं अपने डीएनए को किसी से कंपेयर कर रहा हूँ, तो जब मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो मैं क्या पा रहा हूँ कि हमारे डीएनए में, ये मेरा डीएनए है, ये इसका डीएनए है, इनमें जो सिमिलैरिटीज हैं वो कितनी है, 99.9% सिमिलैरिटी है और 0.1% क्या है, डिफरेंस है। ठीक है, चलो, assuming human genome as 3 into ten की पावर 9 बेस पेयर। अब देखो ये तो हमें पता है कि ह्यूमन जीनोम में 3 इंटू टेन की पावर 9 बेस पेयर होते हैं। ठीक है, in how many base sequences would there be difference. अब उसने क्वेश्चन पूछा कि 3 इंटू टेन की पावर 9 बेस पेयर्स में से कितने बेस पेयर्स का जो सीक्वेंस है वो डिफरेंट होता है डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल्स में। इसे समझना है हमें। ठीक है, तो ह्यूमन जीनोम में कितने बेस पेयर हैं, 3 इंटू टेन की पावर 9 बेस पेयर, मतलब ये कितना हो गया, 3 बिलियन बेस पेयर। ठीक है, अब देखो जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं उनमें 99.9% जो बेस पेयर्स का सीक्वेंस होता है डीएनए में वो सेम होता है। ठीक है, और सिर्फ 0.1% ही बेस पेयर्स का जो सीक्वेंस है वो डिफरेंट होता है डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल्स में। तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, 3 इंटू टेन की पावर 9 बेस पेयर, मतलब कि 3 बिलियन बेस पेयर का जो 0.1% है वो निकालना है। तो 3 बिलियन का 0.1% कितना हुआ, 3 मिलियन। इसको और क्या लिखते हैं, 3 इंटू टेन की पावर 6 बेस पेयर। ठीक है, तो इतने बेस पेयर का जो सीक्वेंस होता है वो डिफरेंट होता है डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल्स में। तो इसका आंसर हमें यहाँ पे मिल गया। It is these difference in sequence of DNA which make every individual unique in their phenotypic appearance. ठीक है, तो देखो ये जो 3 इंटू टेन की पावर 6 बेस पेयर का जो सीक्वेंस है वो हर इंडिविजुअल में क्या है, अलग-अलग होता है, यह हमें पता है। और इसी डिफरेंस की वजह से, इसी 0.1% डिफरेंस की वजह से क्या होता है, हर इंडिविजुअल अलग-अलग दिखता है। यहाँ पे लिखा है ना फिनोटिपिक अपीयरेंस, फिनोटिपिक मतलब होता है कि बाहर से वो कैसा दिख रहा है। तो हर इंडिविजुअल कैसा दिखता है, अलग-अलग दिखता है, उसकी शक्ल क्या होती है, अलग-अलग होती है। क्यों? क्योंकि हर इंडिविजुअल के डीएनए में 0.1% जो बेस पेयर का सीक्वेंस होता है वो क्या होता है, अलग-अलग होता है। ठीक है, इसी वजह से फिनोटिपिक अपीयरेंस भी क्या होती है, हर इंडिविजुअल की अलग-अलग होती है। If one aims to find out genetic difference between two individuals और अमंग इंडिविजुअल्स ऑफ ए पॉपुलेशन, ठीक है, तो कोई चाहता है कि वो क्या करे, दो इंडिविजुअल्स के बीच में जो जेनेटिक डिफरेंस है उसे पता करे, या फिर किसी पॉपुलेशन में कुछ इंडिविजुअल्स हैं उनके बीच में जेनेटिक डिफरेंस को पता करे। तो जैसे यहाँ पे क्या है, एक इंडिविजुअल ये है, एक इंडिविजुअल ये है, ठीक है। अब कोई चाहता है कि इन दो इंडिविजुअल्स के बीच में जो जेनेटिक डिफरेंस है उसे पता करे, तो उसके लिए वो क्या करेगा, यहां से डीएनए लेगा, फिर इससे भी डीएनए लेगा, ठीक है। फिर क्या करेगा, डीएनए का वो 0.1% पार्ट और इस डीएनए का भी 0.1% पार्ट क्या करेगा, कंपेयर करेगा, क्योंकि हमें पता है 99.9% तो क्या होता है, सेम होता है, तो सेम को तो हम कंपेयर करेंगे नहीं, तो हम क्या करेंगे, 0.1% पार्ट को ही कंपेयर करेंगे दोनों डीएनए के। अब देखो 0.1% पार्ट में कितने बेस पेयर होते हैं, 3 इंटू टेन की पावर सिक्स बेस पेयर होते हैं। सेम यहां पे भी क्या होंगे, 3 इंटू टेन की पावर सिक्स बेस पेयर होंगे। तो ये बेस पेयर कम नहीं है, तभी भी ये कितने हैं, 3 मिलियन है। तो अब अगर यहां पे कोई क्या करेगा कि यहां पे सीक्वेंसेस को एक एक करके चेक करेगा, ठीक है, तो उसको कितने सीक्वेंस चेक करने पड़ेंगे, 3 इंटू टेन की पावर सिक्स बेस पेयर के सीक्वेंस को। सेम यहां पे भी 3 इंटू टेन की पावर सिक्स बेस पेयर के सीक्वेंसेस को एक एक करके चेक करना पड़ेगा। तो ये तो काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा ना, है ना, काफी ज्यादा क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। तो यहां पे लिखा हुआ भी है, sequencing the DNA every time would be a daunting and expensive task. तो यहाँ पे क्या लिखा है, अगर आप एक एक करके सीक्वेंसेस को पता करोगे तो वो काफी ज्यादा डॉन्टिंग हो जाएगा। डॉन्टिंग मतलब मुश्किल हो जाएगा, साथ ही एक्सपेंसिव हो जाएगा, इस पे बहुत ज्यादा खर्चा हो जाएगा, ठीक है ना। Imagine try to compare two sets of 3 into ten की पावर सिक्स बेस पेयर। आप इमेजिन करिए कि आपको क्या करना है, बार बार 3 इंटू टेन की पावर सिक्स बेस पेयर को कंपेयर करना है, तो कितना ज्यादा मुश्किल हो जाएगा ना। इसीलिए यहां पे क्या आया है, dna fingerprinting. इसका अल्टरनेट क्या है, dna fingerprinting. यहां पे क्या लिखा है, DNA fingerprinting is a very quick way to compare the DNA sequences of any two individuals. तो dna fingerprinting क्या है, एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम बहुत जल्दी ही दो इंडिविजुअल्स के डीएनए के सीक्वेंस को कंपेयर कर सकते हैं। अच्छा देखो यार, वीडियो थोड़ी लंबी बन जाती है, मैं कोशिश करता हूँ कि छोटी वीडियो बनाऊं, पर लेकिन समझाने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो अगर आपको लगता है कि वीडियो लंबी है तो प्लीज मुझे कमेंट कर देना, मैं कोशिश करूंगा कि अगली बार से वीडियोस को थोड़ा छोटा बनाऊं। और हाँ, इसकी अगली वीडियो को प्लीज जरूर देखना, उसमें हम काफी कुछ डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। Bye bye.